एक भी दिन वर्कआउट का गैप नहीं होना चाहिए, तब जाके ऐसी फिजिक, चाहे आपको इंजरी हो चाहे कुछ भी हो। ये सारे पार्ट यहाँ से फट गए एक्सीडेंट में, फिर भी वर्कआउट कर रहे हैं, फिर भी प्रिपरेशन पे लगे हुए हैं ताकि ये बॉडी इनकी कहीं जाए ना, इसको ये इसी तरीके से मेंटेन रख सके, क्योंकि बॉडी कुछ नहीं जानती, आप यूज करो, यूज it और लूज it.
तो भी वर्ल्ड की Preparation चल रही है।
तो he don't want. अभी वर्ल्ड के प्रिपरेशन के लिए मतलब ऑलमोस्ट 3 से 4 दिन बचे हुए हैं, तो ये जितना है उतना अपना बेस्ट टू बेस्ट दे रहे हैं, लास्ट जो भी मैक्स टू मैक्स कर सकते कर रहे हैं sir. Hi, very good evening. मैं Siddhant Jaiswal. आपने मैक्सिमम मुझे देखा होगा वर्कआउट करते हुए और फिटनेस की बातें करते हुए, बट आज थोड़े डिफरेंस रोल में आया हूँ। मुझे IBB Indian body building ने जो होता है आज कुछ दूसरी रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है। मैं प्रमोद सर के पास आया हूँ आज प्रमोद सर के इंटरव्यू के लिए। प्रमोद सर अभी वर्ल्ड के लिए जा रहे हैं, तो बहुत सारी बातें हैं वो आज मतलब उनके जर्नी के बारे में, उनके लाइफस्टाइल के बारे में, मतलब किस तरीके से हम लोग इंस्पायर होते हैं सर से, वो सब कुछ आपको शेयर करेंगे और आपको बताएंगे। Hi sir, good evening sir.
Hi, good evening everybody.
Sir पहले मतलब आप ये बताओ कि आपने मतलब बॉडी बिल्डिंग जो होता है ये वर्ड कहाँ से सुना और कब आपने ये स्टार्ट करने को सोचा और कैसे आपने स्टार्ट करके और मतलब इतने इस लेवल पे आप पहुँचे हो, मतलब आप अपने जर्नी के बारे में बताओ, आपने कैसे स्टार्ट किया ये?
एक्चुअली पहले तो इसके बारे में मुझे कोई नॉलेज नहीं था फर्स्ट, और कोई एक्सपीरियंस बोल के कुछ था ही नहीं। मेरा स्कूल लाइफ तभी 7th standard में था। तभी जिम से जस्ट सिर्फ चर्चे हुए कि कंपटीशन में चलो कंपटीशन खेलने का ये है, अभी टाइम चल रही है तो देखने चलते हैं। तो मेरे कुछ सीनियर थे जो लेके गए साथ में, हम लोग बॉडी बिल्डिंग कंपटीशन देखे। उससे फिर हम लोग सोचे ये बॉडी बिल्डिंग होता कैसे है, इतनी बॉडी माने और इतने मसल्स कहाँ से बनाते हैं लोग। तो हम ये मोस्टली है अराउंड
ये कौन से ईयर की बात है सर?
नहीं,
1996 ऐसे,
कितने कितने लोग पैदा नहीं हुए होंगे उस टाइम पे।
नहीं 99,
<laughs> 1996 जब आपने मतलब फर्स्ट कंपटीशन आपने देखा।
हाँ। तो उसके बाद हम लोग ने वर्कआउट करना स्टार्ट मोस्टली मैं 99 में स्टार्ट किया और तब से जो मैंने चालू किया था, पहले मैंने वेट लिफ्टिंग स्टार्ट किया।
आपने सर वर्कआउट करना कब स्टार्ट किया? और
वेट लिफ्टिंग स्टार्ट करते हुए मैंने 2 महीने में Navdeep district and state level में अपने कैटेगरी में फर्स्ट मेडलिस्ट गोल्ड मेडल, जिसमें नवदीप में पहला मैंने किया था।
मुंबई,
नो, तभी मैं कैलकाटा था, मेरा लाइफ स्टाइल चालू हुआ था कैलकाटा से, तभी मैं कैलकाटा में रहता था, मेरी बचपन उधर से चालू हुई थी। तो उधर के भाई स्पोर्ट्स में सब क्रेजी है, एज ए उधर के पीपल्स स्पोर्ट्स में क्रेजी जो भी है, athletes, body building, cricket, football, everything sports related सब
मतलब गेम्स लवर कोलकाता में बहुत ज़्यादा है।
बहुत ज़्यादा है। तो वहाँ से मैंने वेट लिफ्टिंग चालू की पहला, फिर मैंने नवदीप में गोल्ड मेडलिस्ट बना और डिस्ट्रिक्ट में गोल्ड मेडलिस्ट, स्टेट में गोल्ड मेडलिस्ट। सडनली एक एक्सीडेंट हुआ जिसमें वेट लिफ्टिंग में स्टेट लेवल पे, जिसमें मेरा बैक और स्पाइन से लेके हिप बोन तक क्रैक हुआ और शोल्डर डिसलोकेटेड हो गए। तो इससे मेरा जो एक्सीडेंटल रिपोर्ट था बहुत ही बैड रिपोर्ट था, जिससे डॉक्टर बोलते हैं तुम लाइफ भर जिम लाइफ नहीं देख सकते।
ये कितने साल पहले की बात है सर?
ये करीबन 20 साल के ऊपर ही हो गया।
मतलब उस समय वेट लिफ्टिंग आप करते थे और वेट लिफ्टिंग में इंजरी हो गई
हाँ, अभी सॉरी, अभी अराउंड 16-17 साल होने का है।
16-17 साल पहले। मतलब डॉक्टर ने बोल दिया था कि आपको जो था you can not lift a single pound,
हाँ, pound आप जिम का गेट देखना ही भूल जाओ, ठीक है।
भूल जाओ।
तो वहाँ से मैं बहुत ही सैड था, मैं बहुत ही मैंने क्या मेरे मन की बात अभी किसको ऐसे बोल नहीं सकता कि कौन सी तकलीफ में जी रहा था मैं।
नहीं सर, आज आप बताओ, आज सारे लोग आपको सुनने के लिए बैठे हैं, सारे लोग जानना चाहते हैं।
क्योंकि वो सिचुएशन में क्या है, तभी एक क्रेजी बॉय हो गया था, जो वेट लिफ्टिंग बॉडी बिल्डिंग में ऐसा मेरा क्रेज आ गया था जिसको मैं लाइफ टाइम नहीं भूल सकता। तभी सडनली मेरा एक फैमिली डॉक्टर थे जिनके घर पे हम लोग स्टे कर रहे थे उधर रेंट पे। तो उन्होंने मुझे देखा इस हालत पे, तो बोला बेटा क्या हुआ तुझे? तो मैंने रिपोर्ट ला के दिया ऐसा वगैरह। तो मैंने बोला स्पोर्ट्स डॉक्टर जो है उन्होंने ऐसे बताया। तो उन्होंने बेटा बोला ऐसा कुछ तेरे अंदर जो जज्बा है तू बहुत कुछ कर सकता है। वो डॉक्टर को मार गोली, तू अपना जज्बा को आगे लेके चल, तेरा जज्बा ही तेरा सब कुछ है। तेरा रिपोर्ट तेरे लिए कुछ मायने नहीं रखता, हो सकता है डॉक्टर के लिए बहुत मायने रख सकता है, पर तेरे जज्बे के आगे वो कुछ नहीं है। जो तेरे आंखों में दिख रहा है जो जज्बा, वो डॉक्टर के लिए तेरे माने उसमें अहमियत ही नहीं रखता तेरे पास। तो उन्होंने बताया, देख एक एज ए एग्जाम्पल वो मैं सबको देना चाहूंगा और सबके लिए बोलूंगा, जो स्पोर्ट्स लवर और जिसका कोई भी माने कोई भी स्पोर्ट्स बोलो, बिजनेस बोलो, कुछ भी नथिंग, जो जिसमें इन्वॉल्व है पूरी तरह से, उसको हाउएवर कैसे भी बनना है तो कुछ भी करेगा। उन्होंने मुझे एक एग्जाम्पल दिया, एक सरल से एग्जाम्पल, जैसे एक प्लांट टॉप, प्लांट टॉप यदि मेरे हाथ से लेके गिर गया, प्लांट टॉप, Flower top, ठीक है, Flower top गिर गया, वो टूट गया थोड़ा सा, अभी टूट गया तो हम सोचेंगे तो वो वेस्ट है, ठीक है, तो हम वो वेस्ट है।
क्या चीज़ सर, ये क्या होता है? Okay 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 okay. Right right.
अभी सोचो उसको हम लोगों ने कैसे भी जोड़ा, जोड़ के उसमें पौधे डाल के पौधे को पानी, उसके खाद वगैरह सब कुछ दिए, प्लांट बड़ा हुआ। फिर हम उसको पकड़ के, यदि झाड़ को पकड़ते हैं और उसको हिलाते हैं तो गिरता नहीं है। हाउ, कैसे, ये कैसे मीन्स अभी उसमें जो हम लोगों ने मिट्टी डाली और उसके बढ़ने के जो मटेरियल केमिकल सब डाले, उससे वो ग्रोथ हुआ, उसकी डेंसिटी बढ़ी, उसके जड़ें पूरा फैल गए, जिससे वो मिट्टी को पूरा कैप्चर करता है। पूरा कैप्चर करने के बाद क्या हुआ, जो टूटा हुआ भाग रहता है वो उसके साथ पूरा जकड़ जाता है और वो स्ट्रांग बन जाता है, जिससे आप एक प्लांट भी बड़ा होता है और आप प्लांट को पकड़ के उसको जितना भी जोर हिलाओ टॉप नहीं गिरा, मीन्स
और स्ट्रांग हो जाता है। मीन्स एक छोटा छोटा पौधा था तो वो गिर के वो एक मरने के मतलब नौबत पे आ गया था। अभी उसी को अच्छे से देख रेख किया, वो कुछ टाइम के बाद इतना बड़ा हो गया और मतलब अपने आप को, अपने जड़ों को जमीन से इतना जकड़ लिया और इतना स्ट्रांग अपने आप को बना लिया। सर एक्चुअली वही एग्जांपल दे रहे, वही बता रहे हैं कि आप अभी छोटे हो, अभी आप अपने आप को अकेले समझ रहे हो, अपने आप को कमजोर फील कर रहे हो। तो सर भी वैसे अपने आप को फील कर रहे थे, बट जो डॉक्टर थे, डॉक्टर ने सर को मोटिवेट किया और उनको बहुत सारे चीज सजेस्ट किए। उनको मतलब सबसे मतलब जरूरी चीज यही होता है कि माइंड, आप कितने प्रिपेयर हो, कितने आप अपने आप को जो होता है मतलब कितनी भी डिफिकल्टी आ रही है उससे अपने आप को जो होता है एज ए चैलेंज ले रहे हो और उससे फाइट करने के लिए आप खड़े हो रहे हो। तो सर को डॉक्टर ने बोला, बहुत बड़े डॉक्टर ने, स्पोर्ट्स डॉक्टर ने बोला कि you can not lift, आप जो होता है कभी भी जिम की तरफ देखो भी मत, ये आपके लिए अब है ही नहीं। बट सर ने जो होता है गिव अप नहीं किया।
लाइफ उधर ही खत्म।
हाँ, इतने, और ये 18 साल पहले की बात है जब सर वेट लिफ्टिंग करते थे। तो मतलब डॉक्टर ने बोला कि भाई आप छोड़ दो, वो आपके लिए नहीं है। आप एज ए मतलब ऐसे ही बीमार लाइफ, आप ऐसे ही झुक के चलो और ऐसे करो। बट सर का इतने पैशनेट थे कि उन्होंने मतलब वो ऑप्शन देखने लगे कि ये डॉक्टर छोड़ो, अब दूसरे डॉक्टर के पास जाता हूँ, तीसरे के पास जाता हूँ। तो मतलब जो फैमिली डॉक्टर मिले ना उनको,
नहीं, मुझे एक्चुअल में मुझे वो कुछ दिखने की जरूरत नहीं पड़ी, क्योंकि उन्होंने जो वर्ड मुझे समझाया वो एक लकीर बन गई।
हाँ बताया उन्होंने
ठीक है, एक्चुअल में ऐसा कुछ होता नहीं है। हम कमजोर करने वाले खुद रहते हैं अपने आप को, कि हम उसको क्या है, जो भी इंजरीज है कुछ भी है उसको हम पालते बैठते हैं तो वो और कमजोर होता ही जाता है।
अपने आप को।
तो हम क्या लाइफ को आगे नहीं ढकेल रहे, हम लाइफ को और पीछे ढकेल रहे, क्योंकि अपने जो mind, everything is game of mind. आप माइंड से प्रिपेयर रहोगे ना सब कुछ पॉजिटिव है, आप माइंड से प्रिपेयर नहीं हो एवरीथिंग is negative. तो माइंड is everything. आप माइंड से और will power से स्ट्रांग होना, आप कुछ भी कर सकते हो, कुछ भी, दुनिया के ऐसी कुछ भी चीज नहीं है जो नहीं आप कर सकते। ठीक है, तो मेरा उस दिन एक ही दिमाग में गया कि ऐसा कुछ होता नहीं है जो हम लोग नहीं कर सकते, और इंजरीज ऐसा कुछ नहीं है जो ठीक नहीं हो सकता, सब होता है।
इंजरी होता ही है ठीक होने के लिए।
इंजरी होता ही है एक्चुअल में उसको स्ट्रांग बनाने के लिए और कुछ उससे सीखने के लिए।
तो सर आप उस इंजरी से मतलब आपको रिकवर होने में कितना टाइम लगा?
मुझे उसी टाइम डॉक्टर ने बोला तू 1 वीक के बाद जिम जाना चालू करेगा। तो मैंने सोचा इतनी बड़ी इंजरी 1 वीक में कैसे।
एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या हुआ था, इंजरी में हुआ क्या था?
इंजरी में मेरा स्पाइन से लेके हिप बोन क्रैक हो गया था टोटली। कोई भी देख के बोलेगा ये बंदा अभी लाइफ टाइम चल नहीं सकता। मीन्स स्पाइन क्या होता है, बॉडी का एक बड़ा पार्ट है, ठीक है, सब कुछ।
स्पाइन पे ही आप स्टैंड हो, आप कर रहे हो everything
और एक spine crack होना और हिप बोन क्रैक होना ये छोटी बात नहीं है। तो उस चीज से मैं आज यहाँ पे खड़ा हूँ सबके सामने, और अच्छा खासा मैंने अपने लाइफ में as well, तो मैं उसको आगे लाइफ तक लेके जा रहा हूँ।
as a inspiration for many people.
और दूसरों को यही एडवाइस करूंगा कि कभी इंजरी से पीछे मत भागो, उससे और आगे बढ़ो, जाकि उसको इतना स्ट्रांग बनाओ कि बाकी का चीज आपका पीछे रह जाए, वो आगे रहे। तो मेरा यही ऑलवेज बोलना रहेगा कि कभी इंजरीज या कुछ भी होता है लाइफ में, अप डाउन होता रहता है, तो उससे आप पीछे मत जाओ।
तो मतलब फिर उसके कितने टाइम के बाद आपने कैसा कौन सा प्रिपरेशन किया, कौन सा कंपटीशन आपने फर्स्ट आपने खेला?
मैंने उसके बाद मैंने 1 वीक के बाद मैं जिम गया, जिम चालू किया, फिर मैंने वेट लिफ्टिंग नहीं किया, तो मैं बॉडी बिल्डिंग स्टार्ट किया।
तो सॉरी सर, मैं बीच में आपको रोक रहा हूँ। मैं ये पूछना था सर, आप वेट लिफ्टिंग करते थे तो फिर सडन आपको मतलब बॉडी बिल्डिंग में ऐसा क्या इंटरेस्ट हो गया कि आप बॉडी बिल्डिंग करने के?
दो रीजन थे, मुझे वेट लिफ्टिंग से भी प्यार था क्योंकि मैं जहाँ जिस माहौल में था उधर बॉडी बिल्डिंग और वेट लिफ्टिंग एक ही स्टेज पे होते थे।
अच्छा, सारा एटमॉस्फेयर मतलब आपको वैसा मिला।
हाँ, और उधर योगा फेमस, योगा सब साथ में होते थे, तो उससे हम लोग वाकिफ थे और इंस्पायर होते थे एक दूसरे को देख के, ठीक है।
ओके।
वो माहौल ही ऐसा था कि जो कोई भी एक बंदा उस माहौल में आता है तो वो अट्रैक्शन उधर होगा ही होगा, जिसका मन चाहेगा ही कि वो ये करे। तो उसमें कोई ये नहीं था। जो मैं वेट लिफ्टिंग करता था, मैंने उसको ही एम बनाया बॉडी बिल्डिंग, ठीक है। तो आज के तारीख में मेरा जो ट्रेनर थे वो भी एक हैंडीकैप थे, सबसे बड़ी बात, जिनको लोग देख के इंस्पायर होते हैं, ठीक है।
वाह।
आज एक हैंडीकैप, उनको पोलियो का प्रॉब्लम था, जो एक लेग उनका एकदम ही एकदम पतला, उनका भी बॉडी आप देखोगे awesome, one leg is like मुझसे भी बड़ा और काफ्स, और ऐसे ही body structure like a big huge body. वो भी मिस्टर इंडिया 2008 में हुए थे, मैं भी मिस्टर इंडिया 2008 में, दोनों साथ में हुए। उनसे मुझे इंस्पायर सीखने को सब कुछ बहुत कुछ मिला, क्योंकि वो गुरु।
तो आपने सर फर्स्ट कंपटीशन कौन सा खेला और मतलब उसमें आपका क्या प्लेसिंग था?
मैंने फर्स्ट competition within 2 months में मैंने खेला body building after injury.
After injury
Within 2 months में पहला स्टेज मेरा बॉडी बिल्डिंग का, जिधर मैं अपने ग्रुप में 60 कैटेगरी ग्रुप में सेकंड प्लेस लगा था
मीन्स उस टाइम आपका बॉडी वेट 60 kg था और अभी
जी। अभी मेरा वेट 85 अबव है, मैं सोच लो 100 भी जाता हूँ, 85 18 साल।
कितने साल हो गए? 18 साल के बाद इन्होंने 20 kg muscle mass gain किया है। 18 साल, 18 ईयर। और आपको चाहिए 2 दिन में।
तो उस से फिर मैं सेकेंड कंपटीशन खेला। सेकेंड कंपटीशन में विद इन 5 और 10 डेज के बाद ही सेकेंड डिस्ट्रिक्ट था, डिस्ट्रिक्ट में मैंने सेकेंड टाइम में फर्स्ट प्लेस था कोलकाता में।
कोलकाता में
उसके बाद मैंने स्टेट लेवल खेला, स्टेट लेवल में मैं सेकेंड आया पहले इसमें, हाँ मिस्टर वेस्ट बंगाल, तो उसमें भी सेकंड आया।
मिस्टर बंगाल,
फिर सेकंड चांस में मैंने उधर ग्रुप में अपना विनर हुआ, फिर टाइटल फाइट दिया, टाइटल फाइट में रनर्स अप आया। फिर ऐसे जैसे तो आप कुछ कंपटीशन खेलते गया step by Step, मैं इंडिया खेला विद इन 4 मंथ में जूनियर मिस्टर इंडिया
step by step, step by step. ये सब मतलब 18 ईयर पहले की बात है या 18 या 15 ईयर?
पहले की, तभी मेरा ईयर्स अराउंड 16-17 साल का था मैं
16-17 साल के थे तब की बात है ये।
जी। आज मेरा उम्र करीबन 32 है, ठीक है। तो तभी मैं जूनियर खेलने गया था, तो जूनियर में मोस्टली तभी मैं, मेरे हिसाब से मैं खाली जूनियर था, बाकी सब मुझसे बड़े दिख रहे थे। मेरा पहला first, हाँ, तो फर्स्ट मेरा एक्सपीरियंस, क्योंकि मैं डिस्ट्रिक्ट खेला, स्टेट खेला, पर ऐसा फील नहीं हुआ कि भाई ये कौन से दुनिया में हूँ, सब अपने जैसे लगा।
That is a part of game वो तो।
जब मैं इंडिया खेला, इंडिया बोले तो उसमें कितने स्टेट आते हैं, तो इतने स्टेट के जब भी लड़के सब एक जगह आते हैं तो कैसे देख के कैसे लगता है, एक मेला लगा हो जैसा, बॉडी बिल्डर लोग का मेला।
नेशनल कितने साल पहले की बात है सर?
ईयर?
ये 2000 का बात है, 2000 भी नहीं, 99 एंड दिसंबर जान ऐसा की बात है।
ओके, 1999 में जब आप फर्स्ट मिस्टर इंडिया खेलने के लिए गए जूनियर में।
हाँ जी, जूनियर में। तो उधर मैंने सोचा, मैंने पहले बॉडी बिल्डर्स को देखा, सब बड़े बड़े यूज बॉडी, तो मैं सोचा मैं इनमें से कहाँ आने वाला हूँ। पर मेरा जो अंदर का will power, तो मैं एक शायद एक नए माहौल में आया, सब बहुत सारे भीड़ में, तो मुझे ऐसा लगा कि मैं इनमें कहाँ दिखूंगा। पर एग्जैक्टली ऐसा था नहीं। एग्जैक्टली जब मैंने देखा कि सबके बीच में जब मैं खड़ा हो रहा हूं, तो मैं भी एक पार्ट ऑफ गेम उनके जैसे ही हूं, कोई उसमें बड़ा छोटा नहीं दिख रहा है मुझे, मैं ही सिर्फ दिख रहा हूं। जिधर मुझे सिर्फ फाइट देना है,
I am the best.
जिधर मुझे सिर्फ एक ही चीज दिख रहा है, मैं फाइट दूंगा, चाहे वो कुछ भी हो, A to Z, चाहे मेरा डैडी हो, चाहे मेरा गुरु हो, चाहे XYZ कुछ भी हो, मुझसे कितना भी बड़ा प्लेयर हो, उधर मेरा स्टेट मेरे लिए सब कुछ है। तो मैंने एज वेल उधर अपना पूरा परफॉर्मेंस किया, इसके पीछे कुछ सोचा नहीं, और रिजल्ट हुआ पहले कंपटीशन में, पहला इंडिया में मेरा प्लेस लगा 5th place.
Super super.
ठीक है, तो उसमें मैं अपने आप को बहुत ही अच्छा फील किया कि इससे बेस्ट और क्या हो सकता है। तो मैंने सोचा मुझे इधर ही नहीं रुकना है, मुझे आगे भी बढ़ना है।
बढ़ना है, जाना है।
तो ऐसे मैं बढ़ते गया, ऐसे मैं जूनियर्स करीबन 4-5 कॉम्पिटिशन खेले, जिसमें ऑलवेज कभी थर्ड, कभी फोर्थ, कभी फिफ्थ आया ही हूँ, पर कभी ऐसा नहीं लगा कि आज मैं परफॉर्मेंस नहीं कर सकता। मुझे सबसे बड़ी बात है जो मैं बोलना चाहता हूँ, चलो बॉडी बिल्डिंग सबको ही करते हैं, सबका पैशन बनता है, पर जो मुश्किल को सामने आने के बाद पीछे हट जाते हैं वो कभी मत करो। मुश्किल को डट के लड़ो, आज लड़ोगे तो कल उसका फल मिलेगा। पीछे मत देखो, आगे का सोचो। पीछे जब भी देखते रहो तो पीछे ही रहेंगे, आगे का सोचेंगे तो ऑलवेज आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, कभी ना कभी मुझे कोई रोकने वाला नहीं रहेगा। जिस टाइम मैं अपने मेरा पूरा स्पीड पे रहूंगा, जिस दिन मैं घूम के पीछे नहीं देखने वाला। तो आज यही जज्बा लेके मैं आगे चल रहा हूँ और हो रहा है, होगा। और मैं यही आगे जो भी आने वाले पीढ़ी है यही बोलूंगा, अपना एक एम बनाओ, उसके पीछे लगे रहो, जो भी मुसीबत है झेलो, करो और आगे बढ़ो। आज मुझे ये मौका मिला है कि आज मैं दुनिया के सामने आ पा रहा हूँ, ये मेरे लिए बहुत ही बड़ी बात है। और मैं यही बोलना चाहूँगा कि कहीं पे भी आपने एम पकड़ लिया तो पीछे घूम के ही मत देखो और सोचो भी मत कि क्या होने वाला है आगे। आप बेस्ट दोगे तो बेस्ट आएगा ही सामने। अपना परफॉर्मेंस को लेके सोचो, बाकी भूल जाओ।
अच्छा सर, आप 18 ईयर से ऑलमोस्ट आप मतलब कंपटीशन कर रहे हो, तो जो 18 ईयर पहले आपने मिस्टर इंडिया किया और अभी के जो कंपटीशन हो रहे हैं उस टाइम में और अभी में, मतलब अभी के बॉडी बिल्डर्स हो गए या उस टाइम के बॉडी बिल्डर्स हो गए, उस टाइम के कंपटीशन में जैसे सपोर्ट या जो भी प्राइज मनी या जो आगे मतलब स्कोप जो है अभी और उस टाइम में, मतलब क्या डिफरेंस है?
अभी देखो उस टाइम के लोग क्या है, घर के खाते थे पीते थे, जो भी था घर का खाना पीना खा के चलते थे। पर जैसे जैसे अपना जेनेटिकल आगे बढ़ रही है, जनरेशन बोले तो जैसे आगे बढ़ रही है वैसे क्या मार्केट की महंगाई बढ़ रही है, सब बढ़ रही है, तो क्या है आज कंपटीशन फाइट भी वैसे बढ़ रही है।
जनरेशन। नहीं, क्योंकि उस टाइम पे आप करते थे 18 ईयर पहले उतने ज़्यादा सप्लीमेंट हो गए, वो सब कुछ भी नहीं थे।
हाँ, ये सब वगैरह कुछ भी नहीं थे, और थे भी तो बहुत मुश्किल से मिलते थे, जो अप्रिशिएट नहीं कर पाते थे। जो लोग मैंने अभी चलो गांव अखाड़े में है, मैं एक बहुत ही पुअर फैमिली से हूँ, तो मैं जितना एक्सपीरियंस मुझे लगता है कि मैंने किया है या बाकी बहुत जन है ऐसे ऐसे करोड़ों इंसान रहेंगे मेरे जैसे जो लोग ने ये सब पूरा झेलते हुए करते हुए आए हैं। आज देख रहे हैं कि आज हम पहले क्या थे और आज क्या है। आज मुझे पहले कंपटीशन में हम खा पी के सिर्फ चढ़ सकते थे, पर आज कंपटीशन लेवल इतना हाई है कि उसके लिए बहुत कुछ करना पड़ेगा, बहुत त्याग चाहिए, खाना पीना से बोलो सब कुछ।
स्टेज पे।
आज जैसे जनरेशन आगे बढ़ रही है तो साइंस भी आगे बढ़ा है, तो साइंस आगे बढ़ा है तो उसके पीछे सब कुछ जुड़ रहे हैं साथ में, हाँ, डेवलप होता रहता है।
सर मैं ये पूछ रहा हूँ कि कंपटीशन का जो लेवल है या जो स्कोप है, पहले तो उतने लोग जानते नहीं थे कंपटीशन के बारे में, एटलीस्ट अब तो थोड़ा लोगों को पता चलता है कि यार ये बॉडी बिल्डिंग कंपटीशन है, ये मेंस फिजिक है या ऐसा है। मतलब पहले जो कंपटीशन होते थे उसमें पब्लिक कैसी थी और अभी तो 100% डेफिनेटली जो होता है स्टैंडर्ड हाई हो गया है, लड़के भी बहुत अच्छे अच्छे आते हैं, बहुत टफ होता है।
अभी पहले क्या था, बॉडी बिल्डिंग को हाईलाइट कुछ मिलती नहीं थी या बॉडी बिल्डिंग में कुछ प्राइजेस थी नहीं। खाली देखो स्पोर्ट्स लवर हैं, स्पोर्ट्स कर रहे हैं, उनको मेडल मिलता था, इज्जत मिलती थी, ये सब है। पर आज के तारीख में आज घर में क्या है, एक घर की एक लड़की के मंथली खर्चा और इनकमिंग खर्चे ज़्यादा है, इनकमिंग कम है, ठीक है। तो इस प्रोसेस पे आप बॉडी बिल्डिंग को कैरी करना बहुत ही मुश्किल काम है, बहुत ही बहुत ही मुश्किल काम है, क्योंकि आज बॉडी बिल्डिंग इतना आगे गया है जो आज वर्ल्ड में गिना जाता है। पहले वर्ल्ड में गए हुए कुछ लोग थे, बड़े बड़े बॉडी बिल्डर, प्रेमचंद डेरा, मनोराइज, तो ऐसे लोग जाना बहुत बड़ी बात है। और आज के दिन में हम लोग के बीच में है। और मनोराज तो इनके तो मैंने गुरु मानते हैं हम लोग, ठीक है। दूसरे प्रेमचंद सर हुए जो उनसे इंस्पायर होकर हम लोग सब आगे आ रहे हैं। आज इनको देख के हम लोग आगे आ रहे हैं, पर साइंस भी उतनी आगे जा रही है, जिसके हिसाब से अभी हम देख रहे हैं कि भाई हम जितना आगे जाएंगे उतने खर्चे भी बढ़ेंगे, उसके साथ भी जितने सब कुछ है अपना डाइट न्यूट्रिशन उसको मेंटेन करो, अभी उसको साइंस के हिसाब से चलो।
पहले हम तभी नॉलेज नहीं थी, उस नॉलेज के साथ आगे बढ़ूंगा तो आज मैं भी वर्ल्ड जाऊंगा, यूनिवर्स जाऊंगा, कुछ भी आज मेरा जो एम रहेगा उसके आगे मैं जा सकता हूँ, यदि नॉलेज रहे और वो सब चीज़ें मुझे अवेलेबल मिले जो बॉडी को चाहिए, रिक्वायरमेंट है, जो हम लोग साइंस से सीखते हैं बा ये सब आगे जितनी नॉलेज बढ़ती जाती है तो उस हिसाब से हम लोग वो सब चीज़ एब्जॉर्ब करते हैं, वो सब चीज़ लेते हैं। सप्लीमेंट है, सप्लीमेंट्स, ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम लोग अपने बॉडी पे अप्लाई करते हैं, जो बॉडी को चाहिए, जो पहले हम लोग नहीं जानते थे पर अभी जानते हैं बाय इंटरनेट, बाय बड़े बड़े बॉडी बिल्डर्स के through, experience, सब ये सब चीज़ जितना जितना हम लोग दिन जाते हैं उतने कुछ हर एक दिन नए कुछ सीखते हैं, तो उसके हिसाब से हम कुछ नया करते हैं।
And by experience
तो ऐसे भी बॉडी बिल्डिंग बहुत आगे आया है। पहले बॉडी बिल्डर्स लोग को कुछ नहीं मिलता था, जो फर्स्ट होता था 100 रुपया, 200 रुपया, 500 रुपया। और आज मैं इतना तो बोल सकते हैं कि हाँ, बॉडी बिल्डिंग में कम से कम उतर के वो यदि फर्स्ट सेकंड थर्ड रैंकिंग में रहता है तो भी खुश रह सकता है, क्योंकि उसको क्या है, वो जिसके लिए तकलीफ कर रहा है उसको बैक थोड़ा मिल रहा है। जब वो मिल रहा है तो वो और एग्रेसिव हो रहा है कि उसको आगे जाना है। मेन फिर क्या है, जब लोगों को कुछ अचीव होता है तो उसका करने का उसको फल मिल रहा है, तो वो ऑलवेज सोचेगा कि वो आगे जाए। तो यही चीज अभी क्या बॉडी बिल्डिंग को जितना प्रमोट हो रहा है, अभी जितना बॉडी बिल्डिंग प्रमोट हुआ है, तो अभी जहां पे 20% लोग बॉडी बिल्डिंग करते थे, आज वहां 80% है। और यही सब चीज और आगे आएगा ना तो 100% बॉडी बिल्डर्स दिखेंगे पूरे India ओलंपिया में।
Olympia stage पे।
आज जाके इंडिया के बॉडी बिल्डर्स ओलंपिया भी खेल सकते हैं, जहां पे एक गया था उधर 100 जाएंगे। तो ये चीज आज हम लोग को फैसिलिटी मिल रहा है, तो ऑफकोर्स उसका पूरा फायदा ले और उसके बारे में जानकारी करें, और उससे जितना आप जानकारी के पीछे दौड़ोगे उतना आपको नॉलेज मिलेगा, उतना आप आगे जाओगे।
जैसा मैं सर को पर्सनली जानता हूँ, मैं तो मतलब सोचता हूँ कि यार सर कैसे मैनेज करते हैं। मतलब आप इतने मॉर्निंग में इतने जल्दी उठ जाते हैं, उसके बाद फिर इनका काम होता है, वो सर ही आपको बता दे। सर आप अपने एक दिन का जो आपका डेली रूटीन है, मीन्स आप कितने बजे उठते हो और क्या क्या करते हो, कभी मील लेते हो, कभी वर्कआउट करते हो, जस्ट बस।
एक्चुअल में ये पर्सनल लाइफ है, ये ऐसे बोलेंगे तो क्या है, हर एक को बोलेगा ऐसा नहीं हो सकता, पर क्या है नहीं हो सकता बोल के ऐसा कुछ चीज नहीं है।
मैं इसलिए आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि देखो कितने डिफिकल्टी के बाद भी, कितने प्रॉब्लम के बाद भी ये बंदा मतलब लगा हुआ है और बस करते रहते हैं, करते रहते हैं, कुछ नहीं बस नहीं मुझे करना है।
Any how कैसे भी करना है, तो कितनी भी डिफिकल्टी है, difficulty is a part of life, part of game. ये आपके ऊपर है कि आप कितने तरीके से, कितने अच्छे तरीके से आप जो होता है उसको झेल रहे हो और एंजॉय कर रहे हो। आपको निगेटिव होना ही नहीं है किसी भी हाल में। आप निगेटिव हुए तो फिर आप जो होता है एंड ऑफ the day आप गिव अप करते हो और हार जाते हो, और आप एज ए नॉर्मल आदमी के जैसे लाइफ जीते हो, और आप एक दिन आपकी लाइफ ख़त्म होती है और आपको कोई नहीं जानता। If you want to be champion, अगर आपको एक मिसाल बनना है, एक इंस्पिरेशन बनना है, तो आप मतलब आप अपना सब कुछ उसके लिए दे दो। देखो जैसे सर का एक दिन का आप रूटीन सुनोगे ना, आप बोलोगे झूठ बोल रहा है, फेंक रहा है, ऐसा होता ही नहीं पॉसिबल। और ये हर बॉडी बिल्डर का यही कहानी है, क्योंकि जितने भी बॉडी बिल्डर्स हैं, जितने भी फिटनेस एथलीट हैं, सब के सब जो होता है बहुत ही पुअर बैकग्राउंड से रहते हैं। किसी उनको घर से कोई सपोर्ट नहीं होता, कुछ भी नहीं होता, बट वो काम भी करते हैं, अपने घर को भी चलाते हैं और अपने जो होता है बॉडी बिल्डिंग के जो भी एक्सपेंस है, ये गेम तो जो है ना बॉडी बिल्डिंग सबसे छोटे कपड़े में, सबसे कम कपड़े में सबसे महंगा गेम है, सबसे महंगा गेम है। और उसको जो होता है सारे के सारे लोअर क्लास के जो लोग हैं वही करते हैं। सोचो इतना एक्सपेंसिव गेम, इसमें चाहे आप प्रोटीन सप्लीमेंट की बात कर लो या मल्टी विटामिन्स, मिनरल्स, वो सब तो चलो वो सब आगे की चीज़ें। जो बेसिक आप चिकन, अंडे, फिश, सैलेड, ये सब की मतलब आज के डेट में इतना एक्सपेंसिव है। डेली जो होता है कम से कम 2 kg chicken एक नॉर्मल 70 kg के बॉडी बिल्डर को चाहिए होते हैं। 2 kg chicken का प्राइस 250 भी अगर आप काउंट कर लो ना तो 500 सिर्फ चिकन के हो जाते हैं, सिर्फ ओनली चिकन के। बाकी आप ब्रोकली और सप्लीमेंट ये सब तो छोड़ दो। मतलब एक नॉर्मल बॉडी बिल्डर का भी दिन का खर्चा 2000 रुपए है। मतलब नॉर्मल बॉडी बिल्डर जो स्टेज पे जिसका प्लेस भी नहीं लगता, आप एक स्टैंडर्ड लेवल के बॉडी बिल्डर का बात तो आप छोड़ दो, जो स्टैंडर्ड लेवल का बॉडी बिल्डर है उसका दिन का 5000, 8000 ऐसे एक्सपेंस जाता है सिर्फ खाने पीने और लाइफस्टाइल बिताने। और वो बंदा खुद कमाता है, खुद से करता है और घर को भी संभालता है और बॉडी बिल्डिंग भी करता है और अपने पैसे से जाके आगे मतलब, और विदाउट एनी एक्सपेक्टेशन कि मुझे गवर्नमेंट जॉब मिलेगा या मुझे ये मिलेगा, मुझे वो मिलेगा। इतना अगर सोचोगे आप तो आप कुछ भी नहीं कर पाओगे। मतलब अगर सर सोच लेते कि नहीं मैं 18 साल पहले ही कि मैं ये करूंगा तो मुझे क्या ये मिल जाएगा, मुझे सप्लीमेंट का ब्रांड एम्बेसडर मिल जाएगा। सर अपने लिए कर रहे हैं, अपने से करते जा रहे हैं, आज इस लेवल पे पहुंचे तो सर के पास अभी ब्रांड एम्बेसडर भी हैं एक सप्लीमेंट ब्रांड के,
ये सर डोमिनेटर।
और उसके बाद बहुत सारे चीज। और सर जो होता है इनके अंडर में बहुत सारे स्टूडेंट हैं, बहुत लोगों को जो होता है ट्रेन भी करते हैं, बहुत कुछ गाइड करते हैं, जो इनका एक्सपीरियंस है उसके हिसाब से लोगों को सजेस्ट करते हैं, बताते हैं। तो आपको सर का एक दिन का रूटीन बताता हूँ जो कि ये लास्ट 18 ईयर से जी रहे हैं। सर आप बताओ मॉर्निंग में कितने बजे आप उठते हो?
मॉर्निंग में मैं 5:30 बजे उठता हूँ।
6 बजे की मेरी पीटी स्टार्ट होती है।
आप पर्सनल ट्रेनिंग देते हो?
हाँ, पर्सनल टाइम मैं लेता हूँ। पहले जॉब करता था, जॉब में भी सेम था। 6 बजे मुझे जिम पे पहुँचना रहता है, तो मैं घर से, अभी डिस्टेंस के ऊपर डिपेंड था कब मैं कहाँ था, तो 5:30 या 5 बजे मुझे उठ के निकलना पड़ता था।
5:30 उठते हो तो कुछ खाते हो, कुछ मील वगैरह होता है आपका?
हो जाता था कैसे, मेरी फैमिली क्या है, मुझे क्या है, अभी मैं इकलौता बेटा हूँ घर का, तो मेरी माँ, तो माँ बेचारी तो माँ ही रहती है, कुछ भी हो जाए खाली पेट भेजेंगे नहीं, चाहे वो दिन हो चाहे रात हो। तो वो कुछ ना कुछ करके देती थी जो मैं लेके निकलता था। तो सुबह 6 बजे निकलता था, फिर रात को मैं 12:30-1 बजे घर पे आता था।
तो 5:30 आप उठते हैं तो उसके बाद फिर आपका एक पीटी होता है, वो आपके घर से मतलब कितना दूर है थोड़ा सर आप बताओ।
एक से क्या है मैंने फिर वो चालू है।
आप बाइक से निकलते हैं, ये 5:30 उठते हैं, मील लिया, मील लेने के बाद बाइक से निकलते हैं, कितने किलोमीटर जाते हो ट्रेनिंग देने के लिए, पर्सनल ट्रेनिंग देने के लिए?
पहले मैं करीबन 15 किलोमीटर, 30 किलोमीटर, फिर 35 किलोमीटर, जैसे डिपेंड्स है।
बाइक से ड्राइव करके मॉर्निंग में 5:30 उठ के 15 किलोमीटर ड्राइव करके जाते हैं पीटी देने के लिए, पर्सनल ट्रेनिंग देने के लिए, पैसे कमाने के लिए। वो पैसे कमाएं और वो पैसे जो होता है बॉडी बिल्डिंग के लिए लगाएं, ठीक है। एक ट्रेनिंग हुआ, उसके बाद
उसके बाद 6 से 7 एक ट्रेनिंग हुआ, फिर 7 से
वो 6 से 7, अरे सर आप वो बताओ ना, वो 6 से 7 फिर उस सेम प्लेस पे नहीं, फिर से बाइक निकालते हैं, ड्राइव करते हैं, फिर दूसरे प्लेस पे जाते हैं।
सब अलग अलग जगह पे रहते हैं, तो एक से दूसरी जगह जाना करीबन 15 से 20।
दिन के सर कितने पीटी आप लेते हो? 15 से 20 पीटी, ठीक है। और उसके बाद वर्कआउट आप कब करते हो?
वर्कआउट का कोई टाइमिंग नहीं रहता एग्जैक्टली, वो क्लाइंट के टाइमिंग के हिसाब से अपना टाइम एडजस्ट करते हैं।
बट फिर भी आपको करना पड़ता है, और वो आप कैसे करते हो?
हाँ, करना पड़ता है कैसे भी, हाउएवर मैं कैसे भी करूं, या मेरा पीटी चलो दो, यदि मैं 10 से 11 खाली हुआ तो मैं तभी कर लूंगा, नहीं तो मैं 2 से 3 यदि खाली हुआ तभी, या मैं रात को 12 बजे खाली हुआ तो 12 से 1। तो मेरा कोई ऐसा फिक्स टाइम नहीं है। मेरा जो टाइम बनता है वो क्लाइंट को संभालते हुए मैं अपना टाइम को एडजस्ट कर लेता हूँ।
तो मतलब
मैंने ऐसा कोई फिक्स टाइम नहीं है जिधर मैं कि ये मेरा फिक्स टाइम है कि मैं इधर फिक्स टाइम से वर्कआउट करता हूँ।
5:30 निकलते हो, फिर आप मील का क्या होता है सर, आपके खाने का कैसे होता है? फिर आप घर से लेके जाते हो?
खाने से मैं पूरा टोटल घर से लेके निकलता हूँ।
5:30 खुद निकल रहे हैं, बैग में जो होता है मील डाला, खाने को लेके निकल रहे हैं सब कुछ। सर मील कैरी करते हैं सुबह ही 5:30, 5:30, 5:30 बजे।
जी।
कितने लोग उठते हो आप लोग?
ठीक है, और मील लेके, मम्मी मील बनाती है, इनके साथ साथ इनकी फैमिली, इनकी वाइफ, सब के सब सपोर्ट करते हैं। तो मील लेके निकलते हैं, फिर ट्रेनिंग देना, फिर बाइक से मील दूसरे जगह लेके जाना, फिर अपना वर्कआउट करना। उसके बाद रात को कितने बजे घर पे पहुंचते हो सर?
करीबन 12:30 से तो नीचे कभी नहीं पहुंचता, सोते सोते 2:30 बज जाते हैं।
और फिर सोते कभी हो? 2:30 बजे सोते हैं, 5:30 उठते हैं। ये लाइफ एक दिन की नहीं है, दो दिन की नहीं है, ये लास्ट 18 ईयर से ये जी रहे हैं, ठीक है। <laughs> अच्छा सर, बहुत सारे लोग आपसे जो होता है ट्रेनिंग लेना चाहते हैं या आप मतलब आपके अंडर गाइडलाइन में आना चाहते हैं, आप आपसे कांटेक्ट करना चाहते हैं, तो आप कैसे मतलब आपके साथ जुड़े हैं, वो कैसे आपको कांटेक्ट करें?
देखिए, लोग मोबाइल थ्रू जुड़े हुए हैं या पर
आप सर अच्छा, और ये भी बताइएगा आप उनको कैसे ट्रेनिंग देते हो, कैसे क्या करते हो?
देखिए, मैं बेसिकली क्या है, एक गरीब घर का हूँ, तो बेसिकली मैंने जिनके अंदर चाहत देखी है कि उसको क्रेज है, तो मैंने उसको कभी मना नहीं किया, ऑलवेज welcome किया है कि कुछ हो चाहे ना हो, मैं आप लोगों को ट्रेन करूंगा, मुझसे जितना हो सकता है वो मैं पूरा करूंगा और जो नॉलेज चाहिए वो पूरा दूंगा। मैं चाहता हूं मेरे साथ और जो मेरे जैसे लड़के हैं वो लोग भी आए और वो लोग भी कुछ बन के दिखाए, क्योंकि उनको क्या है, चलो सब कुछ मिलता नहीं है, पर उनको क्या है, एक गाइडलाइन मिल गया ना, या कोई एक पीछे आके खड़ा भी हो गया ना हाँ बोलने के लिए, तो भी वो स्ट्रांग बनता है। तो मेरे अंदर इतना है कि मैं उसको 10 मिनट टाइम दे दूं तो भी बहुत है, और वो उसको एक्सेप्ट करता है, क्योंकि आज उसके पीछे क्या है, कोई बंदा आके खड़ा हुआ है, ये तो बताया कि भाई तेरे अंदर होन है, तू करेगा। आज इंसान को क्या चाहिए? सपोर्ट। सपोर्ट मीन्स ऐसे पैसे से सपोर्ट चाहिए, इससे उससे नहीं।
फाइनेंशियली, मेंटली
मेन क्या है, उनको जज्बा, उनके जो जज्बा को है उसको सपोर्ट चाहिए।
पुश करने वाला।
बाकी तो तुम पुश करोगे फिर वो रास्ता खुद ही निकालेंगे। आज मैंने भी खुद ही रास्ता निकाला, खुद ही आगे चल रहा हूं, ठीक है। क्यों
तो सर वही मैं पूछ रहा था कि कोई जो नए लड़के हैं जो मतलब आपके जैसे डेडिकेटेड हैं, वो आपसे जुड़ना चाहते हैं और वो आगे मतलब कॉम्पीट करना चाहते हैं, तो वो आपको कैसे कांटेक्ट कर सकते हैं?
भाई, फोन पे, फेसबुक,
फेसबुक पे किस नाम से सर?
Pramod Singh नाम से है, Pramod Singh 1402@ymail.com।
Mail ID sir आप फिर से बता दिए तो आप मेल आईडी लिख लो, आप सर को मेल करो, आपको जो भी मतलब आपको अगर प्रिपरेशन करना है, आपको फैट लॉस, आपको चाहे मेल हो या फीमेल हो, मैं अभी आपको बताता हूँ सर ने आज तक कितने मतलब स्टूडेंट सर के हैं, वो आप सुनोगे आप सरप्राइज हो जाओगे। अपनी लाइफस्टाइल जीते हैं, अपना प्रिपरेशन करते हैं, फिर बच्चों का भी प्रिपरेशन कराते हैं, बहुत सारे बंदे इनके अंडर में हैं। तो सर आप मेल आईडी आप
Pramod Singh Pramod Singh 14024@gmail.com।
अगर कोई आपसे पर्सनली मिलना चाहता है तो वो कहाँ पे मिल सकता है?
तो फ़ोन कांटेक्ट पे पहले बात करें, उसके बाद मैं लोकेशन बता दूंगा, वहाँ पे आके मिले।
ओके ओके। अच्छा सर, अभी तक आपने कितने मतलब लड़कों को प्रिपेयर कराया है और कितने लड़के कॉम्पीट किए हैं?
ऐसे तो मेरे इसमें तो गिनती में मैंने रखा नहीं है, तो भी ऑलमोस्ट
100
100 के ऊपर रहेंगे
जो आज के डेट में कॉम्पीट कर रहे हैं एक अच्छे लेवल पे, चाहे मेंस फिजिक हो, चाहे बॉडी बिल्डिंग हो या कुछ भी हो, even power lifter, weight lifter.
लेवल पे।
आप फेसबुक पे आप देखना, बहुत सारे आपको मतलब बहुत लोग मिल जाएंगे, आपको बताएंगे जो सर के बारे में। अच्छा सर, लास्ट चीज़ बस आप ये बताओ, आप ये वर्ल्ड के लिए कब से प्रिपरेशन कर रहे हो और अभी क्या आपका प्लान है कि किस तरीके से आप जाओगे, किस तरीके से बम फोड़ोगे जो होता है वर्ल्ड के स्टेज पे और इंडिया के लिए, मतलब तिरंगा लहरा के और मेडल लेके आओगे?
देखिए मैं अभी फ़िलहाल अभी तो एशिया करके आया था, इसके बीच में मुझे 1.5 महीने का टाइम मिला है, 1.5 से 2 महीने का टाइम जो वर्ल्ड प्रिपरेशन के लिए।
ओके,
पर वर्ल्ड प्रिपरेशन मेरा चालू है एज वेल, जैसे लाइफस्टाइल चलती है उस हिसाब से ही चालू है। पर मेरा टारगेट जो है वो मेरा है जो मैं मेडल लेके ही आऊँ इंडिया के लिए। मेरा ये नहीं है कि जब इंडिया के लिए जा रहा हूँ तो मैं इंडिया का फ्लैग लेके ही आऊँ, कि उसका मैंने ऑलवेज टॉप ऑफ माउंटेन दिखे हो। तो मेरा ऑलवेज थिंकिंग है ये है, मैं उधर यदि पार्टिसिपेट कर रहा हूँ तो आज मेरा एम क्या वही रहेगा कि आज उस फ्लैग को ऊपर लेके जाऊँ। तो उसके हिसाब से मेरा प्रिपरेशन चालू है फिलहाल। और थोड़ी सी उसमें बीच में प्रॉब्लम्स आई, लाइक थोड़ा वर्कआउट में इंजरीज हुए हैं।
लाइक देख रहे हो ना कितनी अच्छी बॉडी है, कितना एकदम हेल्दी बंदा है, एकदम सब कुछ बहुत आसान लग रहा है। हाँ, अभी 4-5 डेज पहले जो होता है एक्सीडेंट हो गया और एक्सीडेंट में लेग पूरा ऑलमोस्ट फ्रैक्चर है, मगर फिर भी स्माइल कर रहे हैं। We body builder are good actor. कितने भी मतलब वाटर कंट्रोल पे हो, सोडियम कंट्रोल पे हो, बोल नहीं पाते, हंस नहीं पाते, फिर भी स्टेज पे जाके पोज मारेंगे, स्माइल करेंगे। सबसे अच्छे एक्टर तो हम लोग होते हैं। देखो जैसे अभी सर स्माइल कर रहे हैं, देखो अभी सर का दिखाता हूँ क्या हुआ है हाल। ये ऐसे लेग्स हैं कि वॉक भी नहीं कर पा रहे, बट अभी वॉकआउट कर रहे हैं फुल।
एक भी दिन वर्कआउट का गैप नहीं होना चाहिए, तब जाके ऐसी फिजिक, चाहे आपको इंजरी हो चाहे कुछ भी हो। ये सारे पार्ट यहाँ से फट गए एक्सीडेंट में, फिर भी वर्कआउट कर रहे हैं, फिर भी प्रिपरेशन पे लगे हुए हैं, ताकि ये बॉडी इनकी कहीं जाए ना, इसको ये इसी तरीके से मेंटेन रख सके। क्योंकि बॉडी कुछ नहीं जानती, आप यूज़ करो, यूज़ it और लूज it.
तो भी वर्ल्ड की Preparation कर रहे हैं।
तो ही don't want. अभी वर्ल्ड के प्रिपरेशन के लिए मतलब ऑलमोस्ट 3 से 4 दिन बचे हुए हैं, तो ये जितना है उतना अपना बेस्ट टू बेस्ट दे रहे हैं। लास्ट जो भी मैक्स टू मैक्स कर सकते कर रहे हैं sir. Great sir, great sir, sir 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 sir. इसके बाद भी जो होता है वर्कआउट इतने आसानी से कर रहे हैं, इतने ईजिली कर रहे हैं, स्माइल के साथ, सुपर मैन। ओ
Sir, ab and obliques.
This is the most liked video so far.
Yay. Awesome.
Facebook says.
इतने एक्सीडेंट होने के बाद भी, इतने प्रॉब्लम होने के बाद भी ऐसा ये कंडीशन है, ये डाइट है।
Dedication.
अभी सर सॉल्ट आपका कब से बंद है?
ऑलमोस्ट 10 दिन।
10 डेज से खाने जो खा रहे हो टोटल बॉयल, उसमें सॉल्ट नहीं, कुछ भी नहीं। देखो डिफ़िकल्टी यही आती है, हर किसी को आती है। अब ये है कि आप कैसे मैनेज कर रहे हो, आप इस डिफ़िकल्टी से कैसे आगे निकल रहे हो और एज ए चैलेंज उसको ले रहे हो, वो सर से आप लाइव आप देख सकते हो, आप सीख सकते हो। अच्छा सर, ये हमारे वेबसाइट के बारे में, हमारे पेज के बारे में, जो Indian Bodybuilding है, आपने तो देखा ही होगा, तो उसके बारे में आप कुछ बोलना चाहोगे, कुछ सजेस्ट करना चाहोगे या बताना चाहोगे, या आपको हमारे टीम का वर्क कैसा लग रहा है, क्या है?
देखो आज अपना IFBB body building जो Indian Bodybuilding है, वो आज ये जो काम कर रही है, आज सबके लिए काम कर रही है।
Indian body building
माने सिर्फ एक बॉडी बिल्डर दो बॉडी बिल्डर नहीं, ऑल ओवर वर्ल्ड के लिए ये काम कर रही है। जो सब बॉडी बिल्डर इधर वो उसको देखे, एक्सपीरियंस करे या उधर से कुछ जानकारी मिले और आगे बढ़े, ये इसके लिए बनाया गया है। और इसमें क्या है, आगे के आने वाले जो इवेंट्स है, कॉम्पिटिशन्स है, और जो भी सीखना है आप इधर से भी सीख सकते हो।
इवेंट कंपटीशन है, पता चल जाता है,
हाँ, उनके बीच में जो जुड़े हुए सीनियर्स हैं, आप उनसे मिल के बात कर सकते हो, उनसे तुम गाइडलाइन कर सकते हो। कुछ भी XYZ आपका कुछ भी क्वेश्चन रहे आप उधर कर सकते हो, या किसी से आप जाके उधर कांटेक्ट कर सकते हो, मिल सकते हो और उनसे आप आगे बढ़ने की सिचुएशन गाइडलाइन ले सकते हो।
ले सकते हो आप, पूछ सकते हो।
तो ये चीज इसलिए बनाया गया है जो हर एक आने वाले लोगों को गाइड किया जाए और उनको आगे लेके जाए और बॉडी बिल्डिंग को उतने टॉप मोस्ट ऊपर लेके पहुंचाए जिधर आज अपने वर्ल्ड में गिनती रहे कि India is the best.
लोगों को गाइड करें
तो ये जो साइट है ये इसके लिए ही बनाया गया है कि इधर आके एक से एक बॉडी बिल्डर्स है जो इधर बने हैं, जो कुछ करके दिखाए हैं,
और जिसको हम लोग बता रहे हैं।
बता रहे हैं।
Thank you so much sir, we all love you and sir best of luck for world championship.
Thank you so much all of you, thank you, thank you so much,
और सर लास्ट एक आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, एक सर आप पोज मारो बैक के and side chest and triceps please. अच्छा, the mister world, injury के बाद भी ये कंडीशन है सर। ट्राइसेप्स आफ्टर 20 ईयर, 20 साल, लोगों की एज भी 20 साल नहीं है और लोग बोलते हैं कि मुझे वर्ल्ड का बेस्ट बनना है। ओह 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 ओह, सुपर्ब सर। एक मुझे लोअर बैक दिखाना था, the Christmas tree. Oh triceps, side triceps and side chest. Hope everyone will like it. And please wish him good luck for World Championship. See this oblique man. मैं तेरा जबरा फैन हूँ ब्रो। इसके बाद भी ये है। Thank you.
thank you so much.